Hello friends, this is CA Atul Mittal, author of the books Crux of Indian Economy for IAS Prelims exam. Friends, आज हम क्वेश्चन देखेंगे Ministry of Statistics and Programme Implementation Central Statistics Office is publishing employment related statistics using information on on number of subscriber join joining following scheme. तो देखिए मिनिस्ट्री ऑफ स्टेटिस्टिक्स है वो एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड स्टेटिस्टिक्स पब्लिश कर रहा है, हर महीने कर रहा है। आप न्यूज में देखोगे हर महीने पीआईबी की साइट पर आएगा, हर महीने कर रहा है। तीन स्कीमों के बेस पे क्वेश्चन पूछ रहा है कि ये तीन स्कीम है, employee provident fund, employee state insurance और नेशनल पेंशन स्कीम। तो इनमें से कौन सी स्कीम के बेस पर ये इश्यू कर रहा है? तो चूज the correct answer. तो देखिए इसको करने से पहले हम देखेंगे Payroll Reporting का क्या है कि भाई Payroll Reporting का डेटा। तो देखिए अप्रैल 2018 से, सिंस अप्रैल 2018, देखिए ये 25 जून को Payroll Reporting का हमने लेटेस्ट डेटा लिया है, अप्रैल 2020 का स्टेटिस्टिक्स लॉन्च किया है। तो अप्रैल 2018 से Ministry of Statistics and Programme Implementation National Statistics Office, देखिए चाहे नेशनल स्टेटिस्टिक्स ऑफिस कह लो या सेंट्रल स्टेटिस्टिक्स ऑफिस कह लो, दोनों का मतलब एक ही है, has been bringing out monthly employment related statistics in formal sector. देखिए गवर्नमेंट क्या गवर्नमेंट क्रिटिसाइज हो रही है कि मार्केट में नई जॉब क्रिएट नहीं हो रही है, सब जगह अनएम्प्लॉयमेंट है। तो गवर्नमेंट इसके लिए क्या है कि एम्प्लॉयमेंट का मंथली डेटा दे रही है कि मंथली कितने नए जॉब क्रिएट हुए हैं। इनफॉर्मल सेक्टर, इनफॉर्मल सेक्टर जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है उसका तो गवर्नमेंट को पता ही नहीं है। फॉर्मल सेक्टर का मतलब क्या है, जो लोग क्या पीएफ कट रहा है, ईएसआई कट रहा है, जो लोग पीएफ या ईएसआई कट रहा है वो एक तरह से क्या है, फॉर्मल सेक्टर के लोग हैं। तो वहां से गवर्नमेंट को पता लग रहा है कि ईपीएफ ईएसआई में कितने लोग ऐड हुए हैं। Covering the period from September 2017 onward, using information on number of subscribe who have subscribed under three major scheme. तो देखिए कौन सी स्कीम है, employee provident fund, employee state insurance और नेशनल पेंशन स्कीम। तो देखिए Payroll Reporting का हर महीने डेटा आ रहा है। गवर्नमेंट तीन स्कीमों के बेसिस पर Payroll Reporting का डेटा इश्यू कर रही है। तो गवर्नमेंट ने जो बताया है कि ड्यूरिंग सितंबर 2007 से अप्रैल 2020 तक 3 करोड़ लोगों ने ईपीएफ स्कीम ज्वाइन की है। 3 करोड़ नए सब्सक्राइबर ईपीएफ में बढ़े हैं, 3 करोड़ छियासी लाख ईएसआई में बढ़े हैं और 20 लाख नेशनल पेंशन स्कीम में बढ़े हैं। तो एक तरह से गवर्नमेंट कहना चाह रही है सितंबर 2017 से अप्रैल 2020 में ढाई साल के अंदर 3 करोड़ लोगों को एक तरह से देखा जाए तो रोजगार मिला है। ये गवर्नमेंट ऐसा इसलिए कर रही है क्योंकि गवर्नमेंट का सब जगह क्रिटिसाइज हो रहा है। तो गवर्नमेंट एक तरह से एविडेंस बेस्ड डेटा दे रही है कि जॉब ग्रोथ जो अनएम्प्लॉयमेंट लोग कह रहे हैं उस हिसाब से नहीं है, जॉब बढ़ रही है।
तो this data would provide a more firm basis for various analysis and studies of economic job economy job creation also aid in policy making. तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट है कि हर महीने Payroll Reporting का डेटा आ रहा है, तीन स्कीमों के बेसिस पे आ रहा है। तो फ्रेंड्स अगर हम देखें इस क्वेश्चन का answer, choose the correct answer, तो इसका आंसर क्या रहेगा? वन टू एंड थ्री, इसका आंसर रहेगा सी, कि मिनिस्ट्री ऑफ स्टेटिस्टिक्स जो एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड स्टेटिस्टिक्स यूज का डेटा जो दे रही है वो इन तीनों स्कीम के बेस पर दे रही है। Thank you friends.